देश में दुशकर्म की वारदाते थमने का नाम नहीं ले रही हैं ताजा मामला राजिस्तान के बाड मेर जिले का है जहां एक बकरिक चराने गई नाबालिक लड़की के साथ दुशकर्म किया गया आपको बता दें 40 साल का एक शक्स लड़की को पहले पाड़ों में ले गया जहां उसने पेडिता को बंदग बना कर उसके साथ दुशकर्म किया पिर नाबालिक को बेहोशी समझ कर उसे मारने तक की कोशिश की फिलाल आरूपी पुलिस की गिरफ्त से बाहर है पुलिस फरार आरूपी की तलाश में जुटी हुई है पिता के मुताबिक नाबालिक बकरी चराने जंगल की ओर गई थी इसी दोरान 40 साल के भोपाल सिंग्ने उसे बंदग बना लिया मामले का खुलासा उस वक्त हुआ जब नाबालिक लड़की काफी वक्त बीत जाने के बाद घर नहीं पहुँची परिवार के लोगों ने उसे ढूरना शुरू किया पिडिता इधर उदर नहीं मिली तो पहाड़ों में देखा कि वह बेहोश जमीन पर पड़ी है पिडिता को वहां से उठा कर घर लाया गया पिडिता काफी डरी और सहमी थी काफी पूझने पर पिडिता ने अपनी आप बीती सुनाई पुलिस ने माता पिता की शिकायट पर भोपा सिंग के खिलाफ पॉक्स और एक्ट के तहत मामला दर्च किया है